आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि जीवन ऊंच कैसे बने, जिसको हम कहें कि श्रेष्ठ कैसे बन सकता है। आज संसार में प्रत्येक व्यक्ति अपने में सफल होना चाहता है, उसके लिए वो अनेक उपाय करता है। अगर वो कलाकार है तो ये सोचता है कि मेरी कला विश्व में कैसे प्रसिद्ध हो। अगर वो राजनेता है तो सोचता है कि मैं कैसे अपनी राजनीति के आधार से अपने व्यक्तिगत जीवन को श्रेष्ठ बना करके राजनीतिक करियर अच्छा बनाऊं। अगर एक डॉक्टर है तो वो चाहता है कि मैं लोगों को, मरीजों को ठीक करके और देश के अंदर सेवा कैसे करूं। एक प्रशासनिक अधिकारी है तो वो भी ये चाहता है कि मेरा प्रशासन लोगों तक पहुंचे, उसके लिए मैं एक कामयाब प्रशासक कैसे बनूं। लेकिन इतना सब कुछ होते हुए भी आज संसार के अंदर धीरे धीरे उसकी क्वालिटी कहें या उसकी प्रसिद्धि कहें, वो धीरे धीरे डाउन होती जा रही है। या हम सीधे शब्दों में ये भी कहें कि आज प्रशासन में लीजिए, चाहे राजनेता लीजिए, या आज का समाज इस दिशा के अंदर पहुंच गया है कि जिसको हम कहें कि दिशाहीन होता जा रहा है। आज का युवा भटक रहा है, दिशाहीन हो रहा है। समाज का प्रत्येक प्राणी जिसको दिशा की ज़रूरत है, वो दिशा देने के लिए साधु संतों ने भी अनेक उपाय किए, बड़े बड़े डॉक्टर ने भी अनेक उपाय किए, उसमें पीएचडी होल्डर्स ने भी अनेक उपाय किए। हर प्रकार से सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर लोगों ने अपने तरीके से अनेक उपाय किए। उसके बावजूद भी आज हम उसका रिजल्ट अगर देखते हैं तो समाज धीरे धीरे, जिसको हम कहें, व्यसनों से ग्रसित हो गया है। देश के अंदर, विदेश के अंदर, पूरे विश्व के अंदर भ्रष्टाचार फैलता जा रहा है।
व्यक्ति व्यक्ति के अंदर प्रेम खत्म होता जा रहा है। हर इंसान जो है उसके अंदर स्वार्थ पैदा हो गया है और जिसको हम ये कहें कि मूल्यों की तो बिल्कुल ही हालत बहुत पतली हो गई है, या हम ये कहें कि मूल्य जो हमारे जीवन के अंदर थे, जिसके आधार से भारत को भी और विश्व का गुरु कहा जाता था और पूरे विश्व के अंदर मूल्यों की बहुत महिमा होती थी, लेकिन आज वही मानव जो है अपने मूल्यों को भूलता जा रहा है। हम ये भी कह सकते हैं कि मूल्यों से वो छूटता जा रहा है, मूल्यों से अलग होता जा रहा है। तो वो कोशिश अपनी तरह से पूरी कर रहा है, लेकिन फिर भी रिजल्ट ये है कि आज पूरा सोसाइटी, समाज जो है वो मूल्यहीन बन गया है। अब जब हम ये देखते हैं कि पूरे विश्व के अंदर, समाज के अंदर मूल्यों की धीरे धीरे इतनी गिरावट हो गई कि जिसको कि हम समझ भी नहीं पाते हैं और उसका कारण खोजने से भी व्यक्ति को वो कारण सही पता नहीं चलता है। ऐसी हालत में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वर विश्वविद्यालय जो पूरे विश्व में अपनी सेवाएं दे रहा है, उस ये एक सदस्य होने के नाते हम ये कह सकते हैं, ये हमारी एक जिम्मेवारी बन जाती है कि फिर से मानवता को या समाज को हम मूल्यों के ऊपर लेकर के आएँ, मूल्यों के आधार से उसके जीवन को सशक्त बनाएं, एम्पावर करें। इसके लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वर विश्वविद्यालय केवल भारत में नहीं लेकिन पूरे विश्व के अंदर 140 देशों से भी अधिक देशों के अंदर ये अपने कार्य कर रहा है। इसका मुख्यालय माउंट आबू राजस्थान में है। तो यहाँ पर इस प्रकार की हमें मूल्यों के बारे में शिक्षा दी जाती है, जिस शिक्षा के आधार से हमारा मन शांत होता है, हमारा जीवन जो है दिव्य बन जाता है। तो उसके लिए परमात्मा ने आकर के 1937 से ये कार्य प्रारंभ किया और इस कार्य में, इस विद्यालय में हर एक मानव के लिए, चाहे वो किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी पंथ का हो, सबके लिए यहाँ पर मूल्यनिष्ठ समाज बनाने के लिए मूल्यों की शिक्षा दी जाती है। अब ये शिक्षा लेने वाला कौन है? क्यों? क्योंकि मूल्यों की जब बात आती है तो मूल्यों को धारण करने के लिए व्यक्ति, समाज, उसकी जो मुख्य भूमिका है उसका कनेक्शन रहता है हमारी आत्मा से। तो इस विद्यालय के अंदर सबसे पहले ये सिखाया जाता है कि आप व्यक्ति हो, लेकिन व्यक्ति को चलाने वाली शक्ति जो है, ताकत जो है, वो आत्मा है। जब हम आत्मिक स्थिति में टिकते हैं या ये कहें कि आत्मा का ज्ञान व्यक्ति को मिलता है, तो आत्मा के जो मूल गुण हैं, शांति, प्रेम, एकता, निस्वार्थ भावना, पवित्रता, ईश्वरीय ज्ञान, तो ये उसके अंदर धीरे धीरे जागृत होने लगते हैं। भाईचारे की भावना बढ़ती है। तो हर इंसान जो है आपस में प्रेम से जीने के लिए, प्रेम का व्यवहार करने के लिए उसके अंदर एक ताकत आ जाती है। और वो ताकत देता कौन है? वो स्वयं परमपिता परमात्मा। क्यों? क्योंकि इस विद्यालय को स्थापन करने वाला भी कोई व्यक्ति विशेष नहीं है। यहाँ पर परमात्मा ने आकर के एक साधारण मानव तन का आधार लेकर के, जिसका नाम रखा प्रजापिता ब्रह्मा, उनके द्वारा परमात्मा ने ये ईश्वरीय ज्ञान दिया, ये राजयोग की शिक्षा दी, जिसके आधार से जो भी प्राणी, जो भी समाज की व्यक्ति इस विद्यालय में आता है तो उसको अपना नॉलेज मिलता है कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ, मुझे क्या करना है। जब ये व्यक्ति को समझ में आ जाता है तो वो अपने अंदर शांति का, प्रेम का व्यवहार सीख जाता है और इस प्रकार से उसकी प्रगति होने लगती है। तो जब वो व्यक्ति अपने आप में एक संपूर्ण पवित्रता का, संपूर्ण शांति का, संपूर्ण आनंद का अनुभव करता है तो वो अनुभव का प्रसाद दूसरी आत्माओं को भी बांटता है। जब वो दूसरी आत्माओं को बांटता है, उनको भी जब लाभ मिलता है तो वो भी दूसरी आत्माओं को इस प्रकार से ये कार्य उसको अच्छा लगता है, वो हमारा एक संगठन बनता जाता है। अब बात यह कि आज व्यक्ति चाहता तो बहुत कुछ है अपने आप में सुधारने के लिए या अपने आप को आगे ले जाने के लिए, या हम ये कहें कि वो संपन्न और सफल बनने के लिए, लेकिन चाहते हुए भी वो कर नहीं पाता है। उसका मूल कारण है इच्छा शक्ति का अभाव, या हम ये कहें कि स्वार्थ भावना उसको करने नहीं देती है। और उसी संदर्भ में हम ये कहें कि आज मानव के अंदर जो सूक्ष्म में मनोविकार हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, आलस्य, भय, इनसे आज हर इंसान ग्रसित हो गया है। तो जब इनसे ग्रसित है तो उसके अंदर अच्छे भावना पैदा होते हुए भी, वो जानते हुए भी अच्छा कार्य कर नहीं पाता है। और जो जब तक उसके अंदर वो भावना अच्छी होते हुए भी कर नहीं पाता है तो धीरे धीरे उसको हम कहें कि संग दोष में आ आता है, या हम ये कहें कि उसकी जो आंतरिक शक्ति है वो लुप्त होती जाती है। तो आंतरिक शक्ति को बढ़ाने के लिए परमात्मा ने हमें सिखाया कि हम सुबह या शाम जब भी हमको मौका मिले हम उस परमात्मा से जुड़ जाएं, और जिसी को ही इस विद्यालय में कहा जाता है राजयोग। तो वो राजयोग की शिक्षा हर इंसान को देने के लिए ये विद्यालय जगह जगह अपना कार्य कर रहा है। ये राजयोग कोई ऐसा योग नहीं है जिसमें कोई हमें टांग से टांग चढ़ाना पड़े या हमें उल्टा लटकना पड़े या हमें किसी प्रकार की जो जिसको हम कहें कि शारीरिक प्रक्रिया को करना पड़े। लेकिन ये राजयोग इतना अच्छा है जिसके लिए छोटा बच्चा भी कर सकता है, बूढ़ा भी कर सकता है, जवान भी कर सकता है, माताएं भी कर सकती हैं, और हर इंसान इस समाज का हर एक इकाई का व्यक्ति, और जिसमें कोई धर्म की बात नहीं, किसी जाति की बात नहीं, किसी प्रकार का उसमें वो नहीं है कि ये करे या ना करे। क्यों? क्योंकि इसमें अपने आप को आत्मा समझना है कि मैं कौन, मैं कहाँ से आया और मैं किस लिए आया हूँ। ये सारा जब उसको नॉलेज हो जाता है तो उसका परमात्मा के साथ में धीरे धीरे संबंध जुटने लगता है और उसको ये नॉलेज मिल जाता है कि परमात्मा कौन है। क्योंकि आज तो संसार के अंदर भगवान की भी भीड़ लगी हुई है, जिसके पास भी जाते हैं तो वो अपना कहता है कि यहाँ भगवान मिलता है, ये भगवान है, वो भगवान है, अनेक नाम रूप देश काल बता दिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर उसको ये अनुभव होने लगता है कि परमात्मा एक है, निराकार है। मैं जैसे आत्मा ज्योति हूँ वैसे ही परमात्मा पिता भी ज्योति है। और उसको उस परमात्मा का जब ज्ञान मिल जाता है, या हम ये कहें कि उससे वो परिचित हो जाता है, उसका निवास स्थान कहाँ है, मेरी आत्मा का निवास स्थान कहाँ है, परमात्मा का निवास स्थान कहाँ है। जब ये उसको अच्छी तरह से परिचय हो जाता है तो वो उसके अनुभव में आने लगता है, और जब वो अनुभव में आने लगता है तो उसके साथ में उसको शक्तियों का मिलना शुरू हो जाता है, क्योंकि परमात्मा है ही शांति का सागर, आनंद का सागर, प्रेम का सागर, पवित्रता का सागर। तो जब हम उस स्थिति में बैठते हैं कि मैं एक शांत स्वरूप आत्मा हूँ, मैं प्रेम स्वरूप आत्मा हूँ, मैं ज्ञान स्वरूप आत्मा हूँ, मैं शक्ति स्वरूप आत्मा हूँ, तो ये जब उस स्वरूप में आत्मा या जो भी इस ज्ञान को सुनता है तो वो इसका धीरे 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 अनुभव करने लगता है और उसकी वो स्थिति बनती चली जाती है। तो उसको किसी को के साथ में भी जब व्यवहार में आता है तो उसका व्यवहार बदल जाता है। क्यों? क्योंकि उसके मन में ये भावना जागृत हो जाती है कि जिसके साथ मैं व्यवहार कर रहा हूँ वो भी उसी परमात्मा का बच्चा है, वो भी मेरा भाई है, मेरी बहन है। तो उस भावना से जब इंसान चलने लगता है तो उसके अंदर ईर्ष्या, द्वेष खत्म हो जाता है। आज दुनिया के अंदर आप देखेंगे कि जितने भी झगड़े हो रहे हैं, चाहे किसी का किसी को प्रति नुकसान करना चाहता है, तो उसका मूल कारण यही है। क्यों? वो दूसरे को पराया समझता है और अपने को अलग समझता है, और वो ये चाहता है कि ये मेरी बात को माने, मैं इस पर जो है शासन करूं। लेकिन यहाँ जब हमें ये ज्ञान मिलता है, जब हमारे को आत्मा के बारे में, परमात्मा के बारे में, और जब परमात्मा के साथ में हम योग लगाना सीख जाते हैं, तो हमारे अंदर जो ये भावना है कि वो अलग है, मैं अलग हूँ, मुझे इसके ऊपर शासन करना है, वो भावना बदल करके भावना उसके प्रति ये आ जाती है कि मेरा ये भाई है, मेरी ये बहन है, मुझे भी इसको परमात्मा के साथ में संबंध जुड़वाना है, इसको भी, इस आत्मा को भी हमें सुख, शांति, आनंद, प्रेम की अनुभूति करानी है। तो जब हमारी ये भावना बदल जाती है तो उसके साथ में हमें स्नेह होता है, प्यार होता है, उसके साथ हमारी भाव, भाईचारे की भावना आ जाती है। उसको दुख पहुंचाने की जो भावना मन में थी, जो स्वार्थ था, जो एक दूसरे के प्रति दुखदाई की वृत्ति थी, वो वृत्ति हमारी बदल जाती है। जब वो वृत्ति बदल जाती है तो उसके आधार से धीरे धीरे हम ये देखते हैं कि हमारा सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर उत्कृष्टता आने लग जाती है। इसी के लिए आज पूरे विश्व के अंदर प्रजापिता brahmakumaris विश्वविद्यालय की एक शाखा नहीं, लेकिन हजारों शाखाओं के माध्यम से लाखों आत्माएं बदल रही हैं। उनके जीवन के अंदर जो है ईमानदारी, उनके जीवन के अंदर सहिष्णुता, उनके जीवन के अंदर पवित्रता, उनके जीवन के अंदर जो है निस्वार्थ भावना, देश के प्रति भावना, समाज के प्रति भावना जागृत हो रही है। तो इस भावना से क्या होता है कि हमारा देश के अंदर और समाज के अंदर हमारी अपनी तो सफल जीवन होती ही होती है, लेकिन दूसरी आत्माओं को भी सफलता की तरफ हम अग्रसित करते रहते हैं। इसके आधार से हम ये कह सकते हैं कि हमारा कल का जो भविष्य है या आने वाला जो भविष्य है, या हम ये कहें कि भारत फिर से विश्व का गुरु बनेगा, या हम ये कहें कि भारत श्रेष्ठ भारत बन जाएगा। लेकिन उसके लिए कुछ बातों का भी हमें ध्यान रखना होगा। तो उसमें सबसे पहले है कि मैं जो भी कुछ कर रहा हूँ वो केवल मेरे अपने लिए नहीं, मुझे वो देश को दे रहा हूँ, मुझे अनेक हजारों लाखों लोग देख रहे हैं। तो हमारी दृष्टि के अंदर ये जब भावना आती है कि मुझे लाखों लोग देख रहे हैं, मैं जो कुछ कर रहा हूँ उसका इम्पैक्ट हजारों लाखों आत्माओं के ऊपर डायरेक्ट इनडायरेक्ट पड़ रहा है। तो उसके अंदर जब ये भावना जागृत हो जाती है कि मुझे अनेक आत्माओं को प्रेरणा देना है, मुझे अनेक आत्माओं का एग्जाम्पल बनना है, इस भावना से जब उसको रियलाइजेशन होता है तो उसकी कर्तव्य, उसकी दृष्टि, उसकी वृत्ति, उसकी कृति वो स्वतः धीरे धीरे बदलती जाती है। दूसरी बात का हमें ये देख, देखना है कि मैं जब भी अमृत वेला या कहें कि मेरे जीवन के अंदर जो दिनचर्या है वो दिनचर्या मेरी किस प्रकार से चल रही है, क्योंकि आज दुनिया के अंदर बहुत सारा समय जो है वो इंसान व्यर्थ की बातों में ही गुजार देता है। व्यर्थ की बातें सुनना, व्यर्थ चिंतन करना और व्यर्थ बातें बोलना, उसी के कारण आज जो है व्यक्ति की जो एम्पावरमेंट कहें या सशक्त कहें या उसकी जो एनर्जी कहें, वो धीरे धीरे उसका लेवल जो है डाउन होता जा रहा है। तो उसको हम बचाना पड़ेगा। उसको बचाने के लिए हमारे को अपने अंदर चेक करना पड़ेगा कि मेरे बोल वो किस प्रकार से बोल रहे हैं, व्यर्थ तो नहीं जा रहे हैं, मेरा संकल्प जो है व्यर्थ नहीं जा रहा है, मेरा मन बुद्धि संस्कार जो है वो किस प्रकार से काम कर रहा है। जब हम उस पर थोड़ा सा काम करना शुरू करते हैं, उस पर थोड़ा सा अटेंशन देना शुरू करते हैं, तो हमारा व्यर्थ का खाता, ये हम कहें कि व्यर्थ जो है धीरे धीरे बच जाता है। तो वो जो एनर्जी हमारी वेस्ट हो रही थी वो एनर्जी हमारी डिपॉजिट होने लगती है। तीसरी बात है कि मैं किसी एक व्यक्ति के लिए एक परिवार का सदस्य ही नहीं हूँ, मेरा पूरा विश्व ही परिवार है। ये भावना हमारे आदिकाल में थी, लेकिन धीरे धीरे स्वार्थ ने अपने मन के विकारों के कारण ये भावना धीरे धीरे ख़त्म हो गई और परमात्मा ने फिर आकर के हमें समझाया कि इस भावना को फिर से हमें जागृत करना है। ये भावना इतनी ऊंच कोटि की है। आज हम बहुत सारे संतों का, महात्माओं का वर्णन करते हैं। इसके संदर्भ में हम ये कह सकते हैं, स्वामी विवेकानंद को लीजिए, रामकृष्ण परमहंस को लीजिए, और उसके लिए अनेक संतों ने भी बहुत अच्छी अच्छी बातें पूरे विश्व को देकर गए। लेकिन फर्क इतना ही रहा, उसमें उस जब जब तक वो संत थे, वो जब तक अपनी बातों को दुनिया के सामने उन्होंने रखा, तब तक कुछ लोगों को वो बदल करके और उनको एक अच्छे मार्ग में लेकर के आए। लेकिन जैसे ही वो नहीं रहे, या हम ये कहें कि उनका निधन हो गया, उसके बाद से उन बातों को लोगों को अमल करने के लिए, उन बातों पर चलने के लिए उनको एक शक्ति की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि कोई भी कार्य करने के लिए उसको हर एक इंसान को एक एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। अगर वो अच्छा कार्य करता है तब भी उसको एनर्जी चाहिए, जिसको हम कहते हैं कि पॉजिटिव एनर्जी। अगर वो बुरा कार्य करता है तब भी उसके अंदर एनर्जी ज़रूर लगती है, जिसको हम कहते हैं नेगेटिव एनर्जी। तो हुआ क्या, जब संसार के अंदर जो अच्छे अच्छे संत महात्माएं उन्होंने बहुत कुछ संसार को दिया, लेकिन उनकी जो पॉजिटिव एनर्जी कुछ समय तक ही सीमित रही, और क्योंकि वो एक मानव या एक व्यक्ति विशेष की एनर्जी थी, उसमें परमात्मिक एनर्जी इंक्लूड नहीं थी, वो एक डिवाइन एनर्जी कह सकते हैं, वो उनके साथ में थी, जिसके कारण कुछ समय तक उस एनर्जी का प्रभाव रहा। लेकिन धीरे धीरे वो डिवाइन एनर्जी भी लुप्त हो गई, या कहें कि वो पिछड़ गई, या ये कहें कि वो ख़त्म हो गई। तो उसके कारण आज संसार के अंदर चारों तरफ नेगेटिव एनर्जी नेगेटिव एनर्जी ही बढ़ती जा रही है। अब ये बढ़ती हुई नेगेटिव एनर्जी को रोकने के लिए हम विभिन्न प्रकार की केमिकल्स को यूज करने से भी वो नेगेटिव एनर्जी या दवा को यूज करने से नहीं रुक पाई या नहीं रुक सकती है। उसके लिए चाहिए हमें स्पिरिचुअल एनर्जी। वो स्पिरिचुअल एनर्जी को हम जनरेट कर सकते हैं, लेकिन जनरेटर के साथ में या पावर हाउस के साथ में हमें अपना कनेक्शन करना पड़ेगा। तो मैंने जो बताया कि परमात्मा ने ये बात हमें विद्यालय के माध्यम से, या हम ये कहें कि ईश्वर विश्वविद्यालय के माध्यम से ये सिखाई और उसको हमने रियलाइज़ किया, और उस रियलाइजेशन के आधार से हजारों लाखों लोगों ने इस बात को रियलाइज़ करके और उस एनर्जी को प्राप्त कर रहे हैं। और उस प्राप्त कर की हुई एनर्जी के आधार से आज हम देखते हैं कि उनके जीवन के अंदर एक बहुत बड़ा परिवर्तन आ रहा है। आप ये भी कह सकते हैं या कि आज परिवर्तन आता है, आप लोग कह रहे हैं, हमारे से लोग क्वेश्चन करते हैं, लेकिन फिर भी आज दुनिया के अंदर ईर्ष्या, द्वेष, आलस्य, भय या जिसको कहें कि हिंसा, ऐसा क्यों हो रहा है? ये बात ठीक है, ये हो रहा है, हम भी मानते हैं, लेकिन उसका कारण ये है कि आज विश्व की पॉपुलेशन कितनी अधिक है, उसके आधार से जो इस बातों को सीख रहे हैं, जो मान रहे हैं, जो जान रहे हैं या इन बातों को जो ले रहे हैं अपने जीवन में, उनकी संख्या उनके तुलना में बहुत कम है। आप कहेंगे कि आपकी इतनी शाखाएं हैं, आप तो बहुत इस बारे में सतत प्रयास भी कर रहे हैं, फिर भी ज़्यादा लोग क्यों नहीं आ पा रहे हैं? तो हम उसका ये समझाते हैं कि देखिए, अच्छी एनर्जी या जिसको हम कहते हैं पॉजिटिव एनर्जी को धारण करने के लिए भी हमारे अंदर वो ताकत चाहिए, और वो ताकत हर एक, जबकि पूरे विश्व के अंदर नेगेटिव एनर्जी बढ़ी हुई है या नेगेटिव एनर्जी फैल रही है या नेगेटिव एनर्जी विद्यमान है, तो उसको लेकर के और दूसरे आने वाले आत्माओं को अंदर वो विश्वास कम होता है। जिनको ये पूर्ण विश्वास हो जाता है, जिसको थोड़ा भी अनुभव हो जाता है, वो आत्माएं हमारे साथ जुड़ जाती हैं और उनके जीवन में अनुभव होता है। वो जीवन का अनुभव दूसरी आत्माओं को भी प्रसाद के रूप से या कहें कि उनको बांटते हैं। लेकिन हर एक को वो अनुभव नहीं होता है। उसका कारण है क्योंकि हमारे पास में वो एनर्जी को देने के लिए, उनको सीखने के लिए कुछ समय की आवश्यकता होती है। जब वो कोई भी इंसान आकर के सुनेगा, समझेगा, बैठेगा, सीखेगा, तब उसको उसका अनुभव होगा।
और आज इंसान व्यर्थ की बातों के लिए उसको बहुत समय है। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग घंटों घंटों इधर की उधर की बातों में परपंच के अंदर समय दे देते हैं, लेकिन उनको कहा जाता है कि आप थोड़ा सा समय निकाल करके आइए और इसका अनुभव करिए, यहाँ पर एक पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलेगी, तो उस पर उसको यकीन नहीं होता है। और यकीन होता है तब भी कई बार वो व्यर्थ के चिंतन में इतना समय दे बैठता है या उसमें इतना मशगूल हो जाता है कि वो सोच भी नहीं सकता कि मुझे कुछ अच्छी एनर्जी के लिए काम करना चाहिए। और दुनिया के अंदर इतनी सारी नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव धीरे धीरे इतना है कि वो मानव के अंदर, जिसको हम कहते हैं कि अपना विवेक, अपना मन की सोचने की शक्ति, वो इतनी डाउन हो गई है कि उसको सरवाइव करने के लिए, उसको पॉजिटिव एनर्जी लाने के लिए भी उसका बुद्धि स्वीकार नहीं करता है। तो ऐसी परिस्थिति में ये आज जो भी दुनिया के अंदर नेगेटिव एनर्जी जिसके फलस्वरूप हिंसा है, आगजनी है, विकारों की आग जो जल रही है, उसका प्रभाव ज़्यादा है। फिर भी हम लोग या प्रजापिता brahmakumaris विश्वविद्यालय के प्रत्येक भाई बहन निरुत्साहित नहीं है। क्यों कि समय था कि ये विश्वविद्यालय की, जिसको हम कहें कि स्थापना के लिए एक व्यक्ति विशेष, जिसको हम दादा लेखराज के नाम से जानते हैं, जिसको आगे चल करके प्रजापिता ब्रह्मा के रूप से पूरा विश्व जानता है। लेकिन आज ये कारवां बढ़ कर के और पूरे विश्व के अंदर फैल गया है। इसलिए प्रजापिता brahmakumaris विश्वविद्यालय के प्रत्येक भाई बहन के अंदर ये एक उम्मीद है, एक लहर है, एक मन के अंदर भावना है कि आज नहीं तो कल हर एक व्यक्ति इसको मूल्य के रूप से, इसको शिक्षा के रूप से, इसको अच्छी बातों के रूप से जीवन में धारण करेगा और करता जा रहा है। और निश्चित रूप से एक दिन वो आएगा जहाँ पर कि हम ये कह सकते हैं कि जो मानव सभ्यता या जो हमारा भारत महान था, श्रेष्ठ था, या जिसको हम कहते हैं कि सोने की चिड़िया था, वो फिर से बनेगा। और उसके लिए प्रजापिता brahmakumaris विश्वविद्यालय के प्रत्येक भाई बहन, हमारी बहनें, उनका जीवन के अंदर त्याग आप देखेंगे कि सब कुछ उन्होंने अपने विश्व के लिए, देश के लिए सब कुछ त्याग करके और इस सेवा में लगे हुए हैं। आप खुद भी अनुभव करेंगे कि जीवन के अंदर कितना बड़ा त्याग बहनों का। तो उस त्याग को परमात्मा ने हमें ये सिखाया कि त्याग ही महानता का या कहें कि महानता का पहुंचने के लिए या महान बनने के लिए त्याग से हमारा भाग्य बनता है। त्याग से ही हम दूसरी आत्माओं को भी सिखा सकते हैं, त्याग से ही दूसरी आत्माओं को रास्ते पे ला सकते हैं। इसीलिए आज हम ये भी कह सकते हैं कि नारी शक्तियों का एक पुंज है, बहुत बड़ा मानव समाज को आगे ले जाने के लिए प्रजापिता brahmakumaris विश्वविद्यालय के अंदर नारी शक्ति को बहुत बहुत मूल्य दिया गया है और जिसके आधार से यहाँ पर बहनों का एक बहुत बड़ा संगठन, जिसको वास्तविक रूप से एम्पावरमेंट ऑफ द वुमेन के नाम से या तो वो आज पूरे विश्व के अंदर इतना कार्य कर रहा है। और अब धीरे धीरे हम देखते हैं कि बड़े बड़े राजनेता भी, बड़े बड़े न्यायविद भी, बड़े बड़े प्रोफेसर भी और बड़े बड़े संत भी इस बात को स्वीकार करने लग गए हैं कि आखिर में ये कार्य या इस देश को या अपनी आत्मा को सफल बनाना है, श्रेष्ठ बनाना है, महान बनाना है, तो हमें राजयोग की शिक्षा लेकर के अपने जीवन के अंदर धारण करना होगा। क्यों लोगों ने जब ये बात कही कि हम देखते हैं कि कार्य करते हैं लेकिन फिर भी उसका इफेक्ट नहीं होता है, मतलब खुद जीवन में नहीं लाते हैं। तो यहाँ पर ये बात को हम कहेंगे कि जीवन में जब आता है तो उसका इफेक्ट भी दूसरों पर पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर प्रैक्टिकल जीवन है और प्रैक्टिकल जीवन का इफेक्ट इतना अच्छा बनता है कि हर एक व्यक्ति के लिए वो एक आदर्श बन जाता है। और इसी प्रकार से प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वर विश्वविद्यालय के हर एक भाई बहन, जिसको हम कहें कि राजयोग शिक्षिकाएं, राजयोगी भाई, उसका जीवन का प्रभाव आज संसार के ऊपर धीरे धीरे पड़ता जा रहा है। और मैं तो ये कहूँगा कि आप भी जो भी इस कार्य को सुन रहे हैं उनसे भी अनुरोध करूँगा कि आप भी जुड़ते जाइए और इसके साथ में अपना अनुभव करिए और अपने अनुभव के आधार से अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाएंगे तो हम ये कह सकेंगे कि हम सच्ची मानवता की सेवा करने में हमने एक सही योगदान दिया और उस योगदान के आधार से ही हम इस भारत को पुनः श्रेष्ठ बना सकेंगे, महान बना सकेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं पुनः ये कहूँगा कि हम अपने जीवन को सफल बना करके विश्व को महान बनाएं और अच्छे कार्य के लिए अपने जीवन को ऊंच बना करके विश्व की सेवा करें। इन्हीं शब्दों के साथ ओम शांति।